आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से मल्टी थ्रेडिंग की जा सकती है Python प्रोग्रामिंग के अंदर मल्टी थ्रेडिंग मॉड्यूल का इस्तेमाल करके। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और Python की मल्टी थ्रेडिंग को आज देखेंगे। Let's get started. So guys, multi threading आप लोगों को बताने से पहले आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि मल्टी थ्रेडिंग से क्या-क्या अचीव कर सकते हो आप लोग और क्यों इस्तेमाल करोगे मल्टी थ्रेडिंग को। सबसे पहला जो यूज़ केस है मल्टी थ्रेडिंग का वो होता है कि जब रिसोर्सेज आप पैरेलली डाउनलोड करना चाहते हो इंटरनेट से, तो मतलब मान लो कि मेरे पास 10 सर्वर्स हैं और उन 10 सर्वर्स से मुझे अलग-अलग डेटा चाहिए। अगर मैं एक-एक करके डेटा को डाउनलोड करता हूँ, जैसे मान लो मुझे 10 फाइल्स डाउनलोड करनी है इंटरनेट से, वो कहीं पर भी हूँ, 10 की 10 फाइल्स 10-10 जी बी की हैं, मेरे पास फास्ट इंटरनेट है, फास्ट कंप्यूटर है, लेकिन मैं एक-एक करके लगा दूंगा उनको अगर अपने Python प्रोग्राम में, तो यार वो एक एक करके डाउनलोड होगा। और यार अगर वो एक एक करके डाउनलोड होगा तो मैं टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि शायद मैं पैरेलली भी कर सकता हूँ उसको। देखेंगे यही चीज़ कि पैरेलली कैसे करना है, क्योंकि रिसोर्स मेरे पास है, मेरा कंप्यूटर फास्ट है, मेरे पास इंटरनेट स्पीड है, वहाँ पर भी मैं जो है कोई कहीं पे मात नहीं खा रहा हूँ। तीसरी चीज़ है बस कि मुझे इसका इस्तेमाल करना है और मल्टी थ्रेडिंग मॉडल का इस्तेमाल करना है। तो यार आ जाओ जल्दी से Repl को खोलते हैं और दिखाता हूँ आप लोगों को कैसे ये चीज़ें की जाती हैं, ठीक है। और डायरेक्टली आप लोगों को ना यहाँ पर दिखाऊंगा कि कैसे करना है, ठीक है। उससे क्या होगा ना कि जब मैं बताऊंगा कैसे करना है डायरेक्टली तो एक अच्छी फील आएगी आपको, आप भी कहोगे हाँ यार अब मुझे समझ में आ गया कि ये कैसे करना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि एक मल्टी थ्रेडिंग करके, सॉरी थ्रेडिंग करके मॉड्यूल होता है Python में, ठीक है। हमने इंपोर्ट थ्रेडिंग कर दिया। अब मान लो मेरे पास एक फंक्शन है और ये कुछ कर रहा है, ठीक है। मैं इंपोर्ट टाइम करके एक फंक्शन बनाऊंगा और ये क्या करेगा कि जितने भी मैंने यहाँ पर सेकंड्स लिखे हुए हैं उतने सेकंड्स के लिए स्लीप कर देगा। मतलब ये एक फंक्शन है जो कि यहाँ पर, अ, indicate some task being done. मतलब क्या होता है कि कोई भी कुछ भी काम अगर आप करोगे Python प्रोग्रामिंग में तो वो टाइम लेगा, ठीक है। ये इंडिकेट कर रही है कि कुछ काम हो रहा है, ठीक है। समझ जाओ आप लोग कि यहाँ पर कहने का क्या मतलब है। तो यहाँ पर मैंने डेफ फंक लिखा और यहाँ पर ये करा। अगर मान लो मैं यहाँ पर फंक 1 को या फिर फंक 4 को रन करता हूँ और मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर प्रिंट भी करूँगा और मैं कहूँगा स्लीपिंग फॉर और यहाँ पर मैं लिख दूँगा, अ, सेकेंड्स सेकेंड्स, मतलब कि अगर 4 सेकंड के लिए स्लीप किया जा रहा है तो स्लीपिंग फॉर 4 सेकंड्स लिख कर आएगा, वरना स्लीपिंग फॉर 1 सेकंड लिख कर आएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। तो अभी मैं इसको अगर रन करूँ, आप लोग को इसको रन करके दिखाऊँ, फंक 4 मैंने किया और मान लो मैं यहाँ पर, अ, एक आध और बनाना चाहता हूँ फंक्शन, फंक 4 किया, फंक 2 किया, फंक 1 किया। मान लो ये एक फंक्शन है, ये कुछ काम कर रहा है, ठीक है, और ये जो भी काम कर रहा है यहाँ पर उसमें लगेगा टाइम, ऑब्वियस सी बात है। तो फंक 4, फंक 2 और फंक 1 एक एक करके एग्जीक्यूट होंगे, ठीक है। तो मैं अगर आपको इसको रन करके दिखाऊं तो आप देखो स्लीपिंग फॉर फोर सेकेंड, चार सेकंड के लिए रुकने वाला है, यानी कि जब तक चार सेकंड ना बीते ये नहीं चलेगा, दो सेकंड ना बीते उसके नीचे वाला नहीं चलेगा। तो ये तीनों के तीनों एक एक करके काम करेंगे। ये तो हम सब जानते हैं, ये तो आपको यार मुझे पता था, क्या क्या बता रहे हो ये। लेकिन अब मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जिससे कि हम इन तीनों को पैरेलली स्टार्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मान लो कि ये फंक्शन है कुछ इस तरह से, जैसे मान लो कि आप एक रेस्टोरेंट में जाते हो, ठीक है। अब आपने मान लो कहा कि मुझे खाना है पनीर बटर मसाला, मुझे खाना है भिंडी की सब्ज़ी और मुझे खाना है रोटी, ठीक है। अब अगर एक ही इंसान है वहाँ पर तो वो एक एक करके तीनों चीज़ें बनाएगा। तो अगर मान लो वो ये तीनों की तीनों डिशेस पाँच मिनट में बनाता है तो पंद्रह मिनट लग जाएंगे आपका खाना आने में। लगेंगे कि नहीं लगेंगे? I hope कि ये चीज़ समझ में आ गई सबको। पाँच पाँच मिनट्स लग रहे हैं एक डिश में, तो फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है। अब अगर मान लो तीन पैरेलली लोग काम कर रहे हैं तो कोई पॉइंट नहीं है इस बात का कि दूसरा इंसान रुक के पहले इंसान के ख़त्म करने का इंतज़ार करे। वो मतलब जैसे मान लो एक इंसान भिंडी बना रहा है, वो रुका रहे कि मैं रोटी तब बनाऊंगा जब भिंडी बन जाएगी, फिर वो रोटी बना रहा है, और तीसरा इंसान कहेगा मैं पनीर बटर मसाला तब बनाऊंगा जब ये रोटी बना लेगा, तो उसका कोई पॉइंट नहीं है ना। तो इसलिए हम इन तीनों को एक साथ स्टार्ट करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन जो Python का डिज़ाइन है वो इस तरह से है, Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का जो डिज़ाइन है वो इस तरह से है कि ये एक एक करके इंतज़ार करते करते एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। तो हम बनाना चाहते हैं इसको कॉन्करेंट, वो हम बना सकते हैं थ्रेडिंग की सहायता से। हम कह सकते हैं कि अलग-अलग थ्रेड्स हैंडल करें इन तीनों के तीनों फंक्शंस को। तो हम थ्रेड सिंटेक्स का इस्तेमाल करेंगे। हम कहेंगे यहाँ पर थ्रेडिंग डॉट थ्रेड, हम यहाँ पर कहेंगे T one is equal to threading dot thread thread, और एक थ्रेड बन जाएगा। और हम कहेंगे कि भाई देखो ऐसा है, हमें यहाँ पर फंक जो है वो कॉल करना है, और आर्ग्यूमेंट्स क्या होने चाहिए, उसके आर्ग्यूमेंट्स होने चाहिए मान लो फोर, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर एक टी वन नाम से थ्रेड बना लिया, और ऐसे ही मैं टी टू और टी थ्री के नाम से बना लूँगा, ठीक है। तो जो काम मैं ऊपर कर रहा था वो काम मैं बड़े एफिशिएंटली यहाँ पर कर रहा हूँ। तो ये करने की अब मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, लिखता हूँ नॉर्मल कोड, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ कोड यूजिंग थ्रेड्स, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ सेम कोड यूजिंग थ्रेड्स, ठीक है। जब मैं सेम कोड को थ्रेड से थ्रेड के इस्तेमाल से करूँगा तो देखो चार दो और एक है आर्ग्यूमेंट, तो चार ये आर्ग्यूमेंट दो और आर्ग्यूमेंट्स एक। अब मैं क्या करूँगा, मुझे मैनुअली बताना पड़ेगा Python को कि भाई मैं इसको स्टार्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। कुछ ऐसा समझ लो कि गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, उनको स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले पहली गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। मतलब जैसे मान लो कि एक इंसान है वो भिंडी बनाने के लिए खड़ा हुआ है, तो उसको बताना पड़ेगा ना कि भाई तुम चालू कर दो, भिंडी बनाओ, ठीक है। तो T one is equal to, sorry मैं कहूँगा टी वन डॉट स्टार्ट, ठीक है। और मैं उसी के साथ साथ टी टू डॉट स्टार्ट कर दूंगा और टी थ्री डॉट स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, ये तीनों एक साथ स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है, तीनों के तीनों एक साथ स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ काम हमारा हो रहा था चार दो छः और एक सात सेकेंड्स में, अब कितनी देर में हो जाएगा काम, मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं इसको रन करूँगा, देखो एक साथ तीनों स्टार्ट हुए और फिर उसके बाद ख़त्म भी हो गए, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ पर आप लोग को ये दिखाता हूँ कि इसमें टाइम कितना लग रहा है। तो जो हमारा नॉर्मल कोड था, जो नॉर्मल कोड था हमारा, मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ T one is equal to T one is equal to time dot perf counter, ठीक है। इससे क्या होता है कि ये परफॉर्मेंस काउंटिंग के लिए जो है यूज़ किया जाता है। तो मैंने यहाँ पर टी वन लिखा और यहाँ पर सॉरी टी वन नहीं लिखूंगा क्योंकि मेरा टी वन है थ्रेड, टाइम वन लिख देता हूँ। Time one is equal to ये लिखा मैंने, और अब मैं कहूँगा यहाँ पर time two is equal to ये, और मैं यहाँ पर फिर प्रिंट करूँगा time two minus time one, time two minus time one. तो जो मेरा पुराना कोड था वो कितनी देर में चल रहा है मैं आपको दिखाता हूँ, वो कितनी देर में चल रहा है पुराना कोड मेरा। तो देखो यहाँ पर sleeping for four second, sleeping for two seconds, मतलब आराम आराम से चल रहा है एक का इंतज़ार करते हुए। और फिर फाइनली कह रहे हैं T one is not define. ये क्या हुआ, मैंने टी वन का इस्तेमाल कहाँ पर किया, उप्स मैंने इसको कमेंट आउट नहीं किया, ऐसे भी कमेंट आउट करना पड़ेगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये तीनों जब चार सेकेंड, दो सेकेंड, एक सेकेंड, आपकी ज़िंदगी के पूरे के पूरे सात सेकेंड वेस्ट करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि इतना टाइम लग रहा है, सात सेकंड, ठीक है। मतलब वही बताऊंगा, सात सेकंड वेस्ट करके सात सेकंड वेस्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो अब मैं क्या कर रहा हूँ कि भाई ये तो था मेरा नॉर्मल कोड, अब मैं सेम कोड यूजिंग थ्रेड जो है यहाँ पर चलाऊंगा, लेकिन एक कैच है यहाँ पर इसको चलाने से पहले, बट मैं चलाने के बाद ही आपको वो बात बताऊंगा क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आएगी। तो मैं इसको भी ले लेता हूँ और मैं इसको ज़रा ऐसे कर लेता हूँ। अब मैं नॉर्मल वाला जो कोड है ना इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, और ऑब्वियसली मैं टाइम को ना यहाँ रखूँगा नीचे सबसे एंड में, जब सब कुछ चल पड़ेगा तब मैं यहाँ पर कैलकुलेटिंग टाइम, ठीक है, मैंने ये किया सेम कोड यूजिंग थ्रेड्स। अब मैं क्या करूँगा, इसको रन करूँगा और आप लोग चौंक जाओगे देखकर कि ऑलमोस्ट ज़ीरो सेकेंड्स ले रहा है। अब आप कहोगे यार ज़ीरो सेकेंड्स क्यों ले रहा है, कम से कम एक सेकेंड तो लेता। अब देखो, अब तीनों जब एक साथ स्टार्ट हो रहे हैं तो सबसे स्लोएस्ट प्रोसेस कौन सी है इन तीनों में से, ये वाली है जो कि एक सेकंड में कम हो रही है, सॉरी स्लोएस्ट प्रोसेस ये वाली है जो कि चार सेकंड ले रही है, ठीक है। तो इस पूरे को पूरा होने में चार सेकंड लगने चाहिए थे। भाई अगर मान लो कि जो पनीर बना रहा है वो चार सेकंड में बना रहा है, चार मिनट में बना रहा है, या फिर रोटी जो बना रहा है वो एक मिनट में बना रहा है, और जो भिंडी बना रहा है वो दो मिनट में बना रहा है, तो खाना कितनी देर में आएगा, चार मिनट में आएगा ना। अगर आपने केमिकल काइनेटिक्स पढ़ी हुई है, जेई वगैरह दे रखा है, तो कहते हैं ना slowest step is the rate limiting step, ठीक है। खैर उन सब चीज़ों में मैं अभी नहीं आऊँगा, मैं आप लोगों को यहाँ पर बस ये बताना चाहता हूँ कि ये ज़ीरो क्यों लगा। आप लोग चौंक जाओगे, आप कहोगे ये तो चार होना चाहिए था। अब होता क्या है, जब हम टी वन डॉट स्टार्ट करते हैं ना तो ये बैकग्राउंड में स्टार्ट कर देता है और कहता है कि भाई तुम्हारा थ्रेड स्टार्ट हो चुका है, अब आगे बढ़ो। टी टू डॉट स्टार्ट का मतलब होता है थ्रेड को स्टार्ट करो और आगे बढ़ो स्क्रिप्ट में। टी थ्री डॉट स्टार्ट भी कहता है थ्रेड को स्टार्ट करो और स्क्रिप्ट में आगे बढ़ो, यानी कि ये खत्म नहीं हुआ है अभी, बस स्टार्ट हुआ है। हमने इसका इंतजार ही नहीं किया, हमने इसको बैकग्राउंड में थ्रो कर दिया, हमने कहा भाई होता रहेगा ये, इसको साइड में फेंको, ठीक है। तो ये टी वन डॉट स्टार्ट का मतलब थ्रेड वन को स्टार्ट करो और साइड में फेंको, अब इससे कोई मतलब ही नहीं है, खुद खत्म हो जाएगा ये एग्जीक्यूट होके, ठीक है। और ये नीचे की स्क्रिप्ट चलती रहेगी। लेकिन आप कहोगे यार मैं यहाँ पे इंतजार करना चाहता हूँ टी वन, टी टू और टी थ्री के खत्म होने का, तो आप यहाँ पर कह सकते हो T one dot join, T two dot join और टी थ्री डॉट ज्वाइन, यानी कि मैं टी वन डॉट ज्वाइन का मतलब मैं तब तक रुकना चाहता हूँ जब तक टी वन खत्म ना हो जाए। टी टू डॉट ज्वाइन का मतलब मैं तब तक रुकना चाहता हूँ जब तक टी टू ना खत्म हो जाए, और टी थ्री डॉट ज्वाइन का मतलब मैं तब तक रुकना चाहता हूँ जब तक टी थ्री खत्म ना हो जाए। तो मैं अगर इसको चलाऊंगा तो देखो ये तीनों जब तक नहीं चल जाते ना तब तक ये चलेगा, और ये अराउंड चार सेकंड्स मुझे देगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। तो थ्रेड्स काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं जब आप कोई भी चीज़ डाउनलोड करना चाहते हो इंटरनेट से, यानी कि आपका जो टास्क है वो आईओ बाउंड है, सीपीयू बाउंड नहीं है। अब अगर मान लो मैं इंटरनेट से कुछ चीज़ें डाउनलोड कर रहा हूँ तो इंतज़ार करने का कोई पॉइंट नहीं बनता ना। मान लो दस फाइल्स हैं, दस की दस फाइल्स एक एक मिनट लेनी है डाउनलोड होने में, तो क्या मैं उसे दस मिनट में करूँ? नहीं, मैं उसको एक मिनट में कर सकता हूँ थ्रेड्स का इस्तेमाल करके। दस की दस फाइल्स को एक साथ डाउनलोड पे लगा दूंगा। कुछ ऐसा समझ लो कि आप अगर, आपको अगर मैं पचास चीज़ें डाउनलोड करने को दूँ या फिर पाँच चीज़ें डाउनलोड करने को दूँ तो आप पाँचों को लगा दोगे ना। आप कहते हैं ना कि पाँचों की पाँचों फाइल्स लगा दी हैं मैंने डाउनलोड पे, या एक एक करके लगाओगे डाउनलोड पे? नहीं, पाँचों की पाँचों फाइल्स एक साथ लगाओगे डाउनलोड पे। अब बहुत सारे लोगों का सवाल ये होता है कि यार जब हम पाँचों की पाँच फाइल्स डाउनलोड एक साथ लगाते हैं तो इंटरनेट स्पीड तो उतनी है हमारी, पहली फाइल पे वो सारी इंटरनेट स्पीड यूज़ क्यों नहीं हो जाती? क्योंकि दो चीज़ें होती हैं यार, समझो, एक होती है इंटरनेट स्पीड, एक होती है सर्वर की स्पीड। सर्वर के देने की शक्ति को कहते हैं सर्वर स्पीड, ठीक है। अब अगर सर्वर दे ही नहीं रहा है इतनी तेज़ी से जितनी तेज़ी से आप ले रहे हो, तो यार कोई मतलब ही नहीं है ना फिर तो उसका। अब मान लो सर्वर दे रहा है आपको सौ एम बी पी एस की स्पीड से, आपने लगवा रखा है दो जी बी पी एस का इंटरनेट, तो आपके दो जी बी पी एस का इंटरनेट किसी काम का नहीं है, सौ एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी। सो आई होप कि आप ये बात समझ चुके हो अभी कि सर्वर की भी स्पीड होती है, और क्योंकि हर सर्वर की अपनी अपनी स्पीड होती है, it's better to hit servers parallelly. आप पाँच के पाँच सर्वर्स या दस के दस सर्वर्स को पैरेलली हिट करोगे ताकि आपकी पूरी इंटरनेट स्पीड यूज़ हो और उन सर्वर्स पर लोड पड़े, ठीक है। आप पैरेलली लोड डाल देते हो पांचों सर्वर्स पे, पांच अलग अलग सर्वर्स पे डालोगे अगर, तो वो जो स्पीड आपको मिलने वाली है उतनी मिलेगी और आपका इंटरनेट भी यूज़ होगा, तो आप जो है इसमें फ़ायदे में रहोगे ऐसा करने में, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई है सब लोगों को। अब थोड़ा सा मिसलेनियस जाते हैं, शायद आप में से कई लोग बुरा भी मानोगे इस बात का कि यार इतना कठिन क्यों कर दिया, इतना अच्छा तो चल रहा था। देखो यार, कठिन करना थोड़ा सा मुझे पड़ेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर आप लोगों को बनाने आया हूँ एक अच्छा पाइथन डेवलपर, एक छोटा मोटा पाइथन डेवलपर बनने नहीं आया हूँ आप यहाँ पर, ठीक है। मैं आपको बता दूं पहले ही, अगर आप आए हो तो आप गलत जगह पे हो। मैं आपको यहाँ पर एक अच्छा पाइथन डेवलपर बनाने के लिए आपको कॉन्करेंट डॉट फ्यूचर्स के बारे में बताऊंगा। कॉन्करेंट डॉट फ्यूचर्स जो होता है ना, ये मुझे क्यों बोल रहा है कि मैं एक रोबोट हूँ, भाई मैं इंसान हूँ। कॉन्करेंट डॉट फ्यूचर्स जो होता है वो एक मॉड्यूल है। आप लोग क्या कर सकते हो कि इसमें एक थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर होता है, आप इसकी सहायता से इसको फंक्शन सबमिट कर सकते हो और उसके बाद क्या कर सकते हो आप कि रिजल्ट जो है इससे प्राप्त कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ इसको यूज़ करना कितना आसान है। देखो होता क्या है कि मैं ना ज़रा एक काम करता हूँ, इसको ना एक फंक्शन के अंदर डालता हूँ, जो डेफ फंक था, और इसको मैं डेफ मेन के अंदर डालता हूँ।
ठीक है, और मैं मेन को कॉल ही नहीं करूँगा, ठीक है, इसको एक फंक्शन के अंदर डाल देता हूँ मेन नाम के। अभी यहाँ पर डेफ, अ, पूलिंग डेमो के नाम से मैं एक फंक्शन बनाता हूँ और ऑब्वियसली मैं इसको कॉल भी करूँगा पूलिंग डेमो को, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब आप लोग देखो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, मैं थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब ये थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर मैं कहाँ से इंपोर्ट करूँगा, मैं इंपोर्ट करूँगा कॉन्करेंट डॉट फ्यूचर से, ठीक है। तो मैं कहूँगा from concurrent dot futures, from concurrent dot futures import thread pool executor, ठीक है। तो थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर क्या करता है कि जब आप बल्क में बहुत सारे यहाँ पर, अ, टास्क शेड्यूल करना चाहते हो तो उसमें आपको मदद देता है। अब देखो इन्होंने यहाँ पर कहा कि एग्जीक्यूटर डॉट सबमिट। अब मान लो मैं अपना जो ये वाला फंक्शन है फंक नाम का उसको इस्तेमाल करना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा भाई मैं फंक को इस्तेमाल करना चाहता हूँ, एक बार तीन सेकंड के लिए स्लीप करना चाहता हूँ और एक बार मैं स्लीप करना चाहता हूँ मान लो चार सेकंड के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, तीन दो और एक कर देता हूँ इसको, या तीन दो और पाँच कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है, चार कर देता हूँ, ठीक है, चलेगा। अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, अभी क्या रिटर्न कर रहा है कुछ, ये कुछ रिटर्न नहीं कर रहा है, ये बस प्रिंट कर रहा है, बट ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, इसको रन करता हूँ। देखो स्लीपिंग फॉर थ्री सेकेंड्स हुआ और इसके बाद स्लीपिंग फॉर टू सेकेंड्स हुआ, फिर स्लीपिंग फॉर फोर सेकेंड्स हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया कि जब मैं फ्यूचर डॉट रिजल्ट कर रहा हूँ, मैंने कहा future is equal to executor dot submit, मैंने एग्जीक्यूटर को सबमिट कर दिया। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर future one, future two, future three कर दूँ और यहाँ पर भी वन, टू और टू और थ्री कर दूँ और मैं इनके रिजल्ट्स को जो है बाद में यहाँ पर देखूँ तो देख, देख सकते हो आप लोग, यहाँ पर मैं इसको रन करूँगा अगर, तो सबसे पहले तो तीन सेकेंड्स ये सब के सब एक साथ चार सेकेंड्स में हुए, ठीक है, और उसके बाद इनके जो रिजल्ट्स हैं वो मुझे मिल गए एक साथ, ठीक है। तो इस तरह से आप थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर का इस्तेमाल कर सकते हो। अब थ्रेड पूल एग्जीक्यूटर को इस्तेमाल करने का एक और सिंटेक्स है जो कि है मैप फंक्शन। वो बहुत मज़ेदार सिंटेक्स है यार, और मैं आपको बताऊं कि काफ़ी बढ़िया लगता है वो मुझे। अ, उसका रीज़न ये है कि यार बहुत अच्छी तरह से आप लोग जो है शेड्यूल कर सकते हो चीज़ों को। अब इसमें मैं देख रहा हूँ कि कुछ इन-, इनके पास अगर एग्जाम्पल हुआ अच्छा सा तो मज़ा आएगा। अब देखो यहाँ पर एग्जीक्यूटर डॉट मैप और यहाँ पर फंक्शन दे दो और यहाँ पर जो है आप क्या करो कि आइटरेबल की लिस्ट दे दो। मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या कहने का मतलब है मेरा। मान लो मेरे पास एक लिस्ट है नंबर्स की, L is equal to three five six और टू, ठीक है, थ्री फाइव वन और टू कर देता हूँ उसको, ठीक है। अब in most of the cases आपके पास इस तरह की लिस्ट रहेगी, क्योंकि कभी भी आप यू आर एल से डाउनलोड करना चाह रहे हो चीज़ों को तो आप लोगों के पास ऐसा नहीं है कि आ, एक एक करके आप ये लिखते रहोगे। अगर हज़ार यू आर एल्स हैं तो आपके पास एक लिस्ट रहेगी हज़ार यू आर एल्स की, ना कि आप एक एक करके U R L one, U R L two, U R L three, U R L hundred तक लिखोगे, इतना बड़ा कोड थोड़ी ना बनाओगे आप कोई। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, आप कह सकते हो results is equal to executor dot map, और आप कह सकते हो कि मैं जो फंक फंक्शन है ना वो लगाना चाहता हूँ एल में, ठीक है। और इसके बाद जब मैं ये चीज़ करूँगा, अभी कह रहे हैं result is assigned but never use, अब मैं कह सकता हूँ फॉर रिजल्ट इन रिजल्ट्स, और मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, प्रिंट कर सकता हूँ रिजल्ट, ठीक है।
तो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ कि अगर मैं कुछ रिटर्न भी कर रहा हूँ ना, इससे मान लो मैं रिटर्न कर रहा हूँ सेकंड से, तो वो रिटर्न वैल्यू भी मुझे मिल जाएगी। तो देखो मैं इसको रन करूँगा जैसे ही, आप देखो यहाँ पर इसने एक साथ पाँच सेकंड में ये सारे के सारे एक साथ चलाना शुरू कर दिए, मतलब शेड्यूल कर दिए एक साथ, और उसके बाद जैसे जैसे इनके रिजल्ट्स आते गए वैसे वैसे ये मुझे प्रिंट करके देता जा रहा है, ठीक है। तो पैरेलल एग्जीक्यूशन के लिए ये मॉड्यूल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप लोग कॉन्करेंट और फ्यूचर्स को इस्तेमाल करते हो तो थोड़ा सा ईजी हो जाता है, बट जो हमारे बेसिक्स हैं थ्रेडिंग के वो यहाँ पर मैंने कवर कर दिए थ्रेडिंग मॉड्यूल से। बट आप लोग अगर रियल वर्ल्ड में इस्तेमाल करना चाहते हो इस चीज़ को, तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग कॉन्करेंट और फ्यूचर्स मॉड्यूल किस तरह से यूज़ कर सकते हो, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स बना पाओ आप लोग, ना कि ये कि आपको बस मैंने कुछ बता दिया, आपने देख लिया, ताली बजा दी, मज़ा आ गया, ठीक है। नहीं, सिर्फ इतना ही नहीं, आप लोग को अगर रियल वर्ल्ड में डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ जाती है पचास यू आर एल से एक साथ, पाँच सौ यू आर एल से एक साथ, आपके एक प्रोजेक्ट का पार्ट है पचास यू आर एल्स को डाउनलोड करना, पाँच सौ यू आर एल्स को डाउनलोड करना, तब आप लोग कर पाओ बेसिकली, ऐसा है, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आई ये सारी चीज़ें। अगर आपने Playlist एक्सेस नहीं करी अभी तक तो ज़रूर कर लेना, और उसी के साथ साथ अगर आप लोग इसको Replit के लर्न पेज से देखना चाहते हो तो आप इसको Replit के लर्न पेज से भी देख सकते हो। I just want to let you know about that. यहाँ पर hundred days of code Hindi, यहाँ पर आप क्लिक करोगे आप hundred days of code Hindi में पहुँच जाओगे, और यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखता है। काफ़ी बढ़िया ये, अ, इंटरफेस बनाया इन्होंने। तो आप ये जो लिंक है इसको यहाँ पर लर्न पे जाके आपको मिल जाएगा hundred days of code. I hope कि आप लोग को मज़ा आ रहा है hundred days of code Python series में, और हम ऑलमोस्ट ख़त्म करने वाले हैं यार इस कोर्स को। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट बढ़ रहा है। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.